आज हम बनाएंगे मेरा ये सबसे favourite death by chocolate cake. और आज के इस केक को बनाने के लिए हमें कोई स्पेशल मोल्ड, कोई अवन, कुकर या कोई कढ़ाई की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हम इसे बनाएंगे तवे पर, और वो भी रेगुलर चाय के सॉस पैन में। तो बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है। और हाँ, अगर आपके पास केक बनाने के लिए कोई ख़ास बर्तन या कोई कुकर, अवन नहीं है, तब भी आप अपने केक को घर पर बहुत ही आसानी से बना लोगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये। तो चलिए फटाफट से इसकी रेसिपी को शुरू कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम अपने केक का बैटर बनाएंगे, जिसके लिए बोल में डालेंगे आधा कप दूध। ये नॉर्मल उबला हुआ दूध है जो अभी रूम टेम्परेचर के ऊपर है। और इस दूध में ना अब हम डालेंगे तीन चौथाई छोटा चम्मच, यानी कि आधा छोटा चम्मच प्लस एक चौथाई छोटा चम्मच Vinegar. आप इसकी जगह नींबू का रस भी ले सकते हो। इसे मिक्स करेंगे और इस दूध को ना पाँच दस मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा फट जाए। आ इसके बाद अब हम अपने मोल्ड को तैयार कर लेंगे। और आज के इस केक को बनाने के लिए ना हमें कोई स्पेशल केक टिन या मोल्ड की ज़रूरत नहीं है, बल्कि हमें चाहिए एक सॉस पैन जिसमें हम रूटीन में चाय बनाते हैं। इसमें आज हम अपना ये केक बनाएंगे। और इसके लिए मैंने ये छोटे से साइज़ का एक सॉस पैन लिया है जो मेजरमेंट में 4.5 इंच है। बट हाँ, अगर इतना छोटा सॉस पैन आपके घर में नहीं है तो जो भी रेगुलर सॉस पैन मिल जाए ना आपको, उसमें आप इस केक को बना सकते हो। हाँ, केक की मेजरमेंट्स थोड़ी अलग हो जाएंगी सॉस पैन के साइज़ के अकॉर्डिंग, और सारे साइज़ के अकॉर्डिंग जो मेजरमेंट्स हैं वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन की हैं, आप उसे चेक कर लीजिएगा। बट मैं इसे इस 4.5 इंच के एक सॉस पैन में बना रही हूँ। तो सबसे पहले हमें इसे ग्रीस करना है। तो जैसे रेगुलर केक टिन के साथ करते हैं हम, वैसे ही Oil के साथ इसे भी अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और फिर मैं इसमें एक बटर पेपर लगा रही हूँ। इसकी जगह आप चाहो तो अपने मोल्ड को मैदे से भी डस्ट कर सकते हो। तो बस ये मोल्ड तैयार हो गया है। अच्छा, अब इसके बाद हम अपने कढ़ाई या फिर अवन, जी नहीं, तवे को गर्म होने के लिए रख देंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि इस केक को हम तवे पर बनाएंगे, तो इसके लिए ना आपको रेगुलर लोहे का तवा लेना है जिसमें हम रूटीन में रोटी बनाते हैं, वही तवा है ये। और इस तवे को ना हम मीडियम फ्लेम के ऊपर रख देंगे ताकि तवा जो है ये पूरे अच्छे से गर्म हो जाए। तो बस सारी तैयारी हो गई है। अब केक का बैटर बना लेंगे, जिसके लिए एक बोल में डालेंगे तीन बड़े चम्मच Oil, साथ में डालेंगे दो बड़े चम्मच दही और एक तिहाई कप पिसी हुई चीनी। इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये एकदम क्रीमी और एरी हो जाए। आ इसके बाद अब इस बोल के ऊपर एक छन्नी रखेंगे जिसमें डालेंगे तीन चौथाई कप मैदा, ढाई बड़े चम्मच Cocoa Powder और तीन चौथाई छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे Baking Powder, जिसके लिए आधा छोटा चम्मच प्लस एक चौथाई छोटा चम्मच Baking Powder डाला मैंने इसमें। और साथ में डालेंगे वन एट्थ टी स्पून, यानी कि वन फोर्थ टी स्पून का अगर आप आधा पोर्शन लेंगे तो वो हो जाएगा वन एट्थ टी स्पून। तो इतना हमें डाल देना है Baking Soda. और एक पिंच इसमें नमक डाल देंगे और इन सारे ड्राई Ingredients को छान लेंगे। आ इसके बाद ना अब चॉकलेट के फ्लेवर को और भी ज़्यादा एनहेंस करने के लिए मैं इसमें एक छोटा सैशे कॉफ़ी पाउडर ऐड कर रही हूँ। कॉफ़ी डालना ऑप्शनल है, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। तो बस इन ड्राई Ingredients को मिक्स करेंगे और एक स्पेचुला के साथ इसे इस तरह से ना हल्के हाथों से कट और फोल्ड करते हुए मिक्स कर लेंगे।
तो इसे मिक्स करने के बाद अब हमने ये जो दूध एक साइड पर रखा था ना, अब ये थोड़ा सा फट गया है। इस दूध को अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और इसका बैटर तैयार कर लेंगे। तो बस अब हमारा ये बैटर तैयार हो गया है और इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना, ये बिल्कुल इस तरह से रिबन जैसी फ्लोई रखनी है हमें। तो इस बैटर को अब हम डाल देंगे अपने इस मोल्ड में, यानी कि इस सॉस पैन में। सॉस पैन को थोड़ा सा टैप करेंगे। तो बस हमारा ये मोल्ड तैयार हो गया है और इधर ये जो तवा हमने गर्म होने के लिए रखा था ना, अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गया है, काफ़ी ज़्यादा हीट आ रही है इसमें से। तो गैस की फ्लेम को अब हम बिल्कुल लो रखेंगे और इसके ऊपर डायरेक्टली हम अपना ये सॉस पैन रख देंगे और इसे ऊपर से ढक देंगे। किसी भी प्लेट या कटोरी के साथ इसे अच्छे से ढक दीजिए। और इसी तरह से अब हम इसे लो फ्लेम के ऊपर बेक करेंगे। तकरीबन 30 से 35 मिनट में ये जो केक है ना, ये पूरा अच्छे से बेक हो जाएगा। और हाँ, टाइमिंग्स थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो एक बार 25 मिनट के बाद आप इसे ज़रूर चेक करिएगा। तो इस केक को रखे हुए मुझे पूरे 30 मिनट हुए हैं। अब हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। तो आप देख रहे हो कि केक कितना अच्छे से फूल गया है, थोड़े से क्रैक्स आ गए हैं बट ये बिल्कुल नॉर्मल है। और सेंटर में जब टूथपिक को इंसर्ट करके चेक कर रहे हैं तो ये भी बिल्कुल क्लियर है। इसका मतलब है कि केक पूरा अच्छे से बेक हो गया है। तो बस अब हम अपने इस सॉस पैन को एक रैक के ऊपर रख देंगे और किसी कपड़े से ढककर इसे एक साइड पर रखेंगे ताकि ये पूरा अच्छे से ठंडा हो जाए। और इतनी देर में हम अपने इस केक की आइसिंग यानी कि chocolate ganache को तैयार कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये 175 ग्राम Dark Compound chocolate ली है। साथ में इसमें अब हम डाल देंगे ये 80 ग्राम Cream, अमूल फ्रेश Cream है ये, और एक बड़ा चम्मच मैं इसमें Butter ऐड कर रही हूँ। इन तीनों चीज़ों को ना अब हमें मेल्ट करना है। चाहो तो आप माइक्रोवेव यूज़ कर सकते हो या फिर Double boiler method ले सकते हो। Double boiler के लिए एक सॉस पैन में थोड़े से पानी को गर्म करके फ्लेम को लो कर लेंगे और इसके ऊपर अब हम रख देंगे अपना ये बोल। और लो फ्लेम के ऊपर अब हम इसे चलाते रहेंगे। नीचे पानी से जो हीट आएगी उस वजह से चॉकलेट मेल्ट हो जाएगी। तो थोड़ी देर में आप देख रहे हो कि चॉकलेट कितना अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो इसी के साथ हमारा ये chocolate ganache तैयार हो गया है। इस गनाश को ना पहले हम पाँच दस मिनट के लिए इसी तरह से किचन काउंटर पर रख देंगे ताकि ये रूम टेम्परेचर के ऊपर आ जाए। और इसके बाद ना अब हम इसे आधे से पौने घंटे के लिए एक बार फ्रिज में रखेंगे ताकि ये गनाश जो है ना ये पोरिंग की बजाय एक स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में आ जाए। आ इसके बाद इस केक को एक्स्ट्रा चॉकलेटी बनाने के लिए ना हम थोड़ी सी चॉकलेट शेविंग्स तैयार कर लेंगे, जिसके लिए चॉकलेट को ना इस तरह से बस पीलर से थोड़ा सा पील कर लेंगे तो हमारे पास ये चॉकलेट शेविंग्स तैयार हो जाएंगी। तो बस चॉकलेट रेडी हो गई है। जब तक आप इसे यूज़ ना करो तब तक के लिए फ्रिज में रख देंगे। आ इसके बाद अब हम चलेंगे अपने केक की तरफ। तो ये केक भी अब बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है, इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो नॉर्मल केक की तरह ही डीमोल्ड करना है, यानी कि पहले चाकू से एक बार साइड्स को अलग करेंगे और फिर इसे उल्टा करके निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से बाहर आ गया ये केक। और आप देख रहे हो कि केक कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है, बहुत ही ज़्यादा एकदम मॉइस्ट और जालीदार बनता है ये। तो अगर आपके पास अब कोई स्पेशल मोल्ड नहीं है ना, तब भी आप रूटीन के वही तवे और सॉस पैन में अपने घर में केक बना सकते हो। बहुत ही आसान है बनाना। तो चलिए अब हम अपने इस केक को पहले लेयर्स में कट कर लेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले ऊपर का ये जो अनइवन पार्ट है इसे निकाल देंगे और इसके अंदर का टेक्सचर देख रहे हो आप कितना एकदम जालीदार है ये केक, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है।
आ, इसके बाद इस केक को मैं तीन लेयर्स में डिवाइड कर रही हूँ, जिसके लिए दो कट्स लगाऊंगी मैं इसके साइड पे। आ, इसके बाद अब हम एक नॉर्मल थ्रेड लेंगे और ये जो कट्स हमने बनाए थे ना मार्किंग के तौर पर, इसमें हम अपने इस थ्रेड को इंसर्ट करेंगे और धीरे धीरे जब आप इस थ्रेड को अपनी तरफ खींचोगे ना तो ये केक बहुत ही आसानी से कट जाएगा। तो बस हमारी ये एक लेयर आ गई है, इसी तरह से दूसरी लेयर को भी निकाल लेंगे। आ, इसके बाद अब हमने ये जो गनाश सेट होने के लिए रखा था फ्रिज में, अब ये भी अच्छे से सेट हो गया है, यानी कि पहले पोरिंग कंसिस्टेंसी में था, अब आप देख रहे हो कि ये स्प्रेडिंग कंसिस्टेंसी में आ गया है। तो इस गनाश को ना बस चम्मच से ही सिर्फ थर्टी सेकेंड्स के लिए हम हल्का हल्का सा इस तरह से विप कर लेंगे। तो बस गनाश भी तैयार हो गया है। अब हम अपनी केक की आइसिंग करेंगे। तो इसके लिए अगर आपके पास टर्न टेबल है तो वो यूज़ कर सकते हो आप, नहीं तो जुगाड़ भी बना सकते हो, जिसके लिए एक कटोरी लेके ना इसके ऊपर कोई भी फ्लैट हैवी सरफेस रख लेंगे। मैंने चकला यूज़ किया है तो हमारा ये टर्न टेबल बन जाएगा। और अब इसके ऊपर चाहो तो डायरेक्टली केक को असेंबल कर दो जैसे मैं कर रही हूँ, या फिर पहले केक बोर्ड रखो और फिर अपने केक को असेंबल कर सकते हो आप। तो मैं इसे डायरेक्टली असेंबल कर रही हूँ, जिसके लिए सबसे पहले हमने इसके ऊपर लगाया थोड़ा सा गनाश। इसके ऊपर अब हम रखेंगे अपनी केक की पहली लेयर। और इसे अब हम शुगर सिरप के साथ मॉइस्ट करेंगे, जिसके लिए आधे कप गर्म पानी में मैंने एक बड़े चम्मच चीनी को घुलने तक मिक्स किया। और शुगर सिरप तैयार होने के बाद ना जब वो ठंडा होकर रूम टेम्परेचर पर आ गया तब हम उससे अपना केक मॉइस्ट कर रहे हैं। तो अच्छे से इसे मॉइस्ट करने के बाद अब हम इसके ऊपर लगाएंगे अपना ये chocolate ganache. और इसको ईजीली लगाने के लिए मैंने एक पाइपिंग बैग में फिल किया है, तो इसे थोड़ा स्प्रेड करेंगे। अच्छा, अब इसके ऊपर ना ये जो चॉकलेट शेविंग्स हमने बनाई थी ना ये डाल देंगे। तो काफ़ी अच्छे से भरकर ये चॉकलेट शेविंग्स डाल रही हूँ मैं इस लेयर में। हल्का हल्का से इसे प्रेस कर देंगे। और इसके ऊपर अब हम रखेंगे अपनी केक की सेकेंड लेयर। हल्का से इसे प्रेस करेंगे ताकि ये नीचे की लेयर के साथ चिपक जाए और स्टेबल रहे। और इसके बाद अब हम सारे स्टेप्स को रिपीट करेंगे। तो पहले इसे भी मॉइस्ट करेंगे शुगर सिरप के साथ और फिर इसके ऊपर लगाएंगे chocolate ganache. फिर इसके ऊपर डालेंगे थोड़ी सी ये चॉकलेट शेविंग्स। चॉकलेट शेविंग्स डालना ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हो, इससे थोड़ा एक्स्ट्रा चॉकलेटी फ्लेवर आएगा इसमें। और इसके ऊपर अब फाइनली रखेंगे अपनी केक की थर्ड लेयर। और केक का जो लोअर वाला पार्ट है ना उसे मैं हमेशा उल्टा करके यूज़ करती हूँ ताकि ऊपर से हमें एक फ्लैट टॉप मिले। तो बस इसे भी मॉइस्ट करेंगे और अब की बार अब हम अपने गनाश को ना पूरे केक के ऊपर कवर कर देंगे। तो यानी कि ऊपर भी और साइड्स पे भी इस पर गनाश लगा देंगे और इसे थोड़ा सा फिनिश कर लेंगे। अच्छा, गनाश की अगर प्रॉपर फिनिशिंग आपको करनी है ना तो आप स्पैचुला को हल्के से गर्म पानी में डिप करके उसको एक कपड़े से पोंछ के फिर उसकी थोड़ी थोड़ी फिनिशिंग करो। हल्का सा गर्म रहेगा ना जब स्पैचुला तो आपका गनाश बहुत ही ईजीली फिनिश हो जाएगा। अच्छा, इस केक की ना फिनिशिंग बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि एंड में हम इसे कवर कर रहे हैं Choco Chips के साथ और पूरे केक को ही मैं Choco Chips से कवर कर रही हूँ। वैसे गार्निशिंग है, जैसे चाहो आप ऐसे कर सकते हो।
तो बस इस तरह से थोड़े थोड़े Choco Chips को लेते जाएंगे पहले साइड्स पर और इसी तरह से ऊपर अच्छे से Choco Chips से कवर कर लेंगे। तो बस इसी के साथ हमारा ये केक तैयार हो गया है। अब हम इसे आधे पौने घंटे के लिए एक बार फ्रिज में रखेंगे ताकि गनाश थोड़ा अच्छे से सेट हो जाए और फिर हम इसे स्लाइसेस में कट करके सर्व करेंगे। तो थोड़ी देर के बाद अब फाइनली हमारा ये Death by Chocolate Cake बिल्कुल तैयार है। आप देख रहे हो कि देखने में ही कितना यमी लग रहा है ये और बहुत ही ज़्यादा इंटेंस चॉकलेटी फ्लेवर्स हैं इसमें। आप देख रहे हो कि अंदर के टेक्सचर, केक एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी है और साथ में ये chocolate ganache बहुत ही ज़्यादा यमी बना है ये। तो अब अगर आपके पास कोई मोल्ड नहीं है, कोई स्पेसिफिक अवन या कढ़ाई नहीं है, तब भी आप घर में अपना कोई भी केक बना सकते हो। ये सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो ट्राई करिए आप भी इस Death by Chocolate Cake की रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।